हाई दोस्तों विलकम बाक मैं हूँ अनिकांत आप है ट्रिपल ए एस अकांट वित अनिकांत पर हम पढ़ रहे हैं फंडमेंटल्स ऑफ पार्टनर्शिप और आज हम एक नया कैपिटल एजस्पेंट सीखने वाले हैं प्रीविश वीडियो में मैंने तूसरे तरह के एक परटनर्स परटनर्स पर एक परसंटेज या एक शेयर लाता है या टूटल का एक परसंटेज या शेयर लाता है दोनवी केसे में हमने समझा था कि हमें पहले पार्टनर्स कैपिटल को बैलेंस करना है उसके बाद कैपिटल एजस्पेंट करना है जो एक और सिचुएशन थी वहाँ पर नया पार्टनर प्रपोशनेट कैपिटल तो ला रहा था पर प्रीमियम कैश में नहीं लेकर आ पा रहा था तो हमने समझा था जस्ट प्रीविस वीडियो में कि तब हमें प्रीमियम का एजस्पेंट करना है ना कि कैपिटल प्रीविस वीडियो सेशन में पुराने पार्टनर की कैपिटल पर कोई भी इंपक्ट नहीं आ रहा था सिर्फ नय पार्टनर को कैपिटल लेकर आनी थी प्रपोशनेट बट यहां पे नय पार्टनर अपनी कैपिटल लेकर आ रहें कैश में उसकी वज़े से पुराने पार partner cash लेकर आएंगे या जाएंगे और अगर ऐसा नहीं कह रखा है कुछ और specifically mentioned है कि capital के अंदर जो changes है वो हमें current account से करने हैं तो हम current account से करेंगे एक बात simple terms में अगर समझ नहीं हो तो यह कि capital account के अंदर अगर current account right में आ रहा है तो balance sheet के अंदर भी वो right में यानि asset side में जाएगा और अगर debit में आ रहा है यानि credit balance उसका यानि liability side में जाएगा human समझेगा कि मैं रटवा रहा हूं इसके इसके पीछे छोपा वो concept मैं previous video में explain कर चुका हूं इसलिए सारे videos देखिएगा और दूसरी बात कि exam के अंदर हमें question जल्दी करना होता है तो ऐसी बाते याद रखने से हमारी speed बढ़ेगी चलिए question solve करते हैं P and Q were partners in a firm sharing profits in the ratio 3 to 2 R was admitted as a new partner for one fourth share in profits on 1st April 2020 the balance sheet of the firm on 31st March 2020 was as follows balance sheet की liability side में general reserve दे रखा है यह पुराने partners में पुराने ratio में distribute हो जाएगा asset side के अंदर कोई भी existing goodwill नहीं है कोई accumulated loss नहीं है the terms of agreement on R's admission were as follows R के admission पर यह terms of agreement है R brought in cash 60,000 for his capital and 30,000 for his goodwill ठीक बात है तो 60,000 की वो capital लेकर आ रहे हैं बता रखा है हम आगे से छुपा नहीं रखा question में given है R की capital है 60,000 की और 30,000 वो goodwill का cash भी goodwill का premium भी cash में लेकर आ रहे हैं building was valued at 1,00,000 अच्छी बात है तो balance sheet के अंदर जो building है वो 1,00,000 पे value की है 97,10,000 का increase है machinery कर यह 36 पर 4000 का decrease है the capital account of capital adjustment की जो यहां बात है यह रहा वो capital adjustment का point the capital account of P and Q were to be adjusted in the new profit sharing ratio P and Q का capital जो है वो new profit sharing ratio में adjust कर दिया जाएगा पी और Q की जो capital है वो adjust कर दी जाएगी new profit sharing ratio में मतलब नए ratio में बदल दी जाएगी पी और Q की जो capital है उसे new PSR में adjust करने के लिए पहले हमें उनकी adjusted capital निकालनी पड़ीगी नए partner की capital हमें पता है उसके basis पर हम total capital निकालेंगे total capital से existing adjusted capital P और Q की compare करेंगे और पता करेंगे कि वो ज्यादा है या कम और cash लाना है partners को या withdraw करना है वो बात की बात है capital कितनी total होगी वो अभी भी पता चल सकता है और admit हो रहे हैं वन फोर शेर के लिए और वो capital आ रहे हैं 60,000 की तो इससे मैं total capital निकाल दूँगा और फिर उसे new profit sharing ratio में बाट दूँगा question के अंदर clearly बोला है necessary cash was to be brought in और paid off to them as the case में भी तो adjustment जो भी करना है capital का वो cash भी करना है prepare revolution account partners capital account and balance sheet of PQR बिना किसी देरी के मैं revolution account prepare कर रहा हूं ये question का solution दोस्तो start हो चुका है revolution account debit credit particulars amount particulars amount यह हमारा revolution account बन गया दोस्तों revolution account के अंदर देखिए building was valued at one lakh बुला हुआ balance sheet के अंदर building है 90,000 की तो building 10,000 से बढ़ रही है तो revolution के credit में आ जाएगी building का valuation increase हो रहा है फायदा हो रहा है asset की value बढ़ रही है revolution के credit में आएगी इसके बाद बुला हुए machinery at 36,000 machinery 40 की दी हुए 36 पे value हो रही है तो debit हो जाएगी to machinery 4,000 राइट आगे देखते हैं और क्या दे रखा है इसके अलबा और कुछ भी revaluation का adjustment नहीं है तो अब इसे balance कर देंगे to partners capital account 6000 और यह partners यह revaluation account हमारा complete होता है revaluation का जो भी loss जो भी gain है यह मैं partners capital में distribute कर दूँगा बिना किसी देरी के partners capital account दोस्तों बना रहा हूं पर्टिकुलर्स P, Q & R right P, Q & R पर्टिकुलर्स P, Q & R सबसे पहले balance लिखना पड़ेगा buy balance brought down balance sheet के अंदर मिल जाएगा 96,000 & 68,000 96,000 & 68,000 और R में आ जाएगा डैश राइट दोस्तों इसके बाद general reserve balance sheet के अंदर उसे distribute कर देते हैं by general reserve पुराने partners में पुराने ratio distribute हो जाएगा यहां पर case 1 है sacrificing ratio 3 to 2 ही होगा general reserve 16,000 का 3 plus 2 5 16,000 divided by 5 is 3200 into 3 is 9600 तो 9600 का share आ गया general reserve का P का और minus कर दूँगा इसमें से 16,000 तो 6400 आ जाएगा Q का यह मैंने general reserve partners के बीच में बाट दिया पुराने partners के बीच में पुराने ratio में आगे देखते हैं और क्या दे रखी है जानकारी balance sheet के अंदर कुछ भी नहीं है और revolution का जो loss है वो मैं यहां पर debit कर दूँगा revolution का gain है दोस्तो by revaluation revolution का gain है 6000 का और यह divide हो जाएगा 3 is to 2 में 6000 divided by 5 is 1200 1200 into 3 is 3600 and 2400 यह revolution का gain भी distribute हो गया नया partner की capital हमें बता रखी है तो by cash वो लिख दी जाएगी नया partner ला रहे है 60,000 की capital तो यहां पर 60,000 उनकी capital mention कर दी जाएगी वो premium भी cash में लेकर आ रहे हैं वो sacrificing partners के बीच में sacrificing ratio में distribute हो जाएगी उनकी 30,000 की premium है 3 is to 2 5, 5, 6 is 36, 3 is 18,000 and 12,000 premium मिल जाएगी दोनों sacrificing partner को उनके sacrificing ratio में जो की case 1 के आप से old ratio sacrificing ratio new ratio से होता है तो यह premium भी हमने distribute कर दी दोस्तों partners capital account के अंदर अब सिर्फ capital adjustment करना बाकी है तो एक बार के लिए partners capital balance कर दिया जाएगा फिर हम capital adjustment करके आपको बताते हैं capital को यहां balance ना भी करें तो भी काम चल सकता है बट exit pattern में चलते हैं ताकि exam के तंदर आपको एक process पता रहे और आप speed से से कर सके जादा ifs and buts ना रहे 96,000 plus 9600 plus 3600 plus 18,000 जो capital का balance आ रहा है दोस्तों closing वो आ रहा है 1,27,200 का for P Q का मैं calculate करता हूं 68,000 plus 6400 plus 2400 plus 12,000 88,800 88,800 और R का आ जाएगा 60,000 यह वापिस नीचे उतर जाएंगे by balance brought down 1,27,200 88,800 और 60,000 ठीक है यह closing capital balances आ गए अब हमें capital adjustment करना है दोस्तों तो उसके लिए working note लगेगा इसे आप ध्यान से समझ लीजेगा कुछ भी मुश्किल नहीं है इसके अंदर working note computation of total capital देखिए question क्या language बोल रहा है यहाँ पर capital adjustment की कि P और Q की capital new profit sharing ratio में adjust कर दी जाएगी P और Q की capital उनके profit sharing ratio में रहेगी कैसे पता करें के P और Q की capital किस तरीके से profit sharing ratio में चाहिए तो latest capital जो आपने मंगाई है वो नए partner आर से मंगाई है और उनसे मंगाई है 60,000 की capital और कितने शेर के लिए 1-4 शेर के लिए ठीक बात है तो ours capital for 1-4 शेर कितनी है वह 60,000 की दोस्तों 1-4 शेर के लिए अगर 60,000 की capital है तो therefore total capital total capital is equal to total capital कितनी होनी चीए बहुत simple है 60,000 into 4 by 1 total capital into 1 by 4 is equal to ours capital R की capital 1-4 शेर उनको दिया है तो total capital का 1-4 उनने लाना था तो अगर उनकी total capital का 1-4 60 होता है तो total capital कितनी होगी of course 2,40,000 होगी 2,40,000 का 1-6 is 1-4 is 60,000 तो total capital होगी 2,40,000 correct है अब इसमें से R की capital निकाल दीजे less R's capital R की capital किती है 60,000 की दोस्तो R की capital किती है 60,000 की तो 2,40,000 की 60,000 R की capital निकाल दी तो 1,80,000 capital बश्ती 1,80,000 यह किस की capital है combined new capital of P & Q देखिए आप new PSR निकालके इस 2,40,000 को new profit sharing ratio में भी बाट सकते हैं बट उसके लिए आपको new PSR calculate करना पड़ेगा जिसकी जरुरत नहीं है क्योंकि case 1 है देखिए new PSR दे रखा होता अगर question में आगे से दे रखा होता तो मैं 2,40,000 को सीधा new PSR में distribute कर देता बट question के अंदर new PSR नहीं दे रखा है question के अंदर case 1 है old का ratio और new का share case 1 के अंदर old ratio new ratio sacrificing ratio same होता है old partners के लिए ये बात हम समझ चुके हैं अब 2,40,000 total capital है इसमें से R की capital हमें given थी वो मैंने निकाल दी R की capital थी 60 60,000 के basis पे हमेंने पहले total capital निकाली 60,000 अगर one fourth share है तो total capital केती होगी 240 होगी 240 में से R की capital 60 less कर दूँगा तो अब बची combined capital 1 lakh 80,000 यह 1 lakh 80,000 capital किसकी है यह P और Q की capital है सिर्फ और सिर्फ उनकी capital P और Q की capital केती है 1 lakh 80,000 अब मेरी बात समझेगा अगर P और Q की capital 1 lakh 80,000 है दोस्तों और यह इनके new PSR में रहनी चाहिए क्योंकि question ने कहा है कि capital जो होगी adjusted in new profit sharing ratio और P और Q का old ratio new ratio और sacrificing ratio same होगा यानि इस 180 को मुझे new ratio 3 to 2 में distribute कर देना है तो इसमें P और Q का share अगर मुझे निकालना है P और Q का तो 3 to 2 में बटेगा यह old ratio नहीं है यह new ratio है पर old और new same है बस यह बात ध्यान रखनी है 1,80,000 divided by 5 into 3 1,8,000 अगर profit sharing ratio में कोई change होता तो new PSR में मैं पूरी 240 को new PSR में बाट देता R की 60 ही आती और P और Q की नहीं capital आ जाती minus 1,80,000 तो 72,000 जो है वो हमारी capital आ जाएगी 72,000 जो है वो capital आ जाएगी हमारे नए partner की जो है क्यों डोस्तों तो चलिए अब हम partners capital के अंदर closing capital लिख देते हैं वो मुझे पहले से बता है partners capital जो close होगा वो capital मुझे पता है यह capital इनकी होनी चीए 2 balance to be carried down यह हमने अभी अभी निकाली किती capital है 1,08,000 P क्यों नहीं चीए 72,000 Q क्यों नहीं चीए और R की तो of course 60,000 ही होगी क्योंकि उनी की capital के basis पर तो मैंने बचे वे partners की capital निकाली उनकी capital को base assume किया उससे मैंने total capital निकाली फिर total capital में से उनकी capital निकाल दी तो बची P और Q की new capital उसको new PSR में बाट दिया 12,200 ज्यादा है तो P क्या कर सकते हैं दूस्तो capital withdraw करके ले जा सकते question ने का है कि cash में होगा तो two cash balancing figure आ रहा है P withdraw करके ले जा सकते हैं 19,200 of money from his capital क्यों की बात करें तो क्यों की capital भी 88,800 की पर उनकी होनी चाहिए सिर्फ 72,000 तो वो भी cash withdraw करके ले जा सकते हैं 16,800 का from his capital 88,800 minus 72,000 16,800 का cash वो भी withdraw करके ले जा सकते हैं बलकुल सही और R की तो capital based थी तो उनमें कुछ भी changes नहीं होंगे यह दोनों ही cash balancing figure थे अगर credit में balancing figure आ रहा होता तो वहाँ पे भी buy cash करता अगर question में कुछ नहीं मेंशन होता कि cash में treatment करना या किस में तो मैं वहाँ पे buy current account लिख देता हूं फिर वो current account balance sheet में जाते हैं यहां right में आ रहे तो balance sheet में भी right में जाएंगे left में तो उधर भी left में जाएंगे concept में explain कर चुका हूं previous video में जाके देखिएगा रटवा मैं नहीं रहा हूं concept मेरे हमेशा उपर रहेंगे तो चलिए यह capital account में balance कर देता हूं 127,200,88860,000 यह capital account मेरे balance हो गए अब मुझे simply बनानी है balance sheet मैं double underline कर दिया जो कि मुझे नहीं करना चाहिए था क्योंकि capital close नहीं हुआ है balance sheet after admission और reconstitution liability amount assets amount opening balance sheet को follow करते हुए cash आएगा देखिए दोस्तों cash में काफी adjustment होंगे तो ध्यान से follow करीगा मैं cash का calculation ही बता देता हूं cash opening cash था मेरे दोस्तों opening cash था question के अंदर mentioned है 20,000 का 20,000 का cash था इसमें नया partner capital लाया है Rs capital Rs जो capital लेकर आए है वो लेकर आए है 60,000 की तो Rs की capital 60,000 की फिर वो premium भी cash में लेकर आए है जो मैंने partners के बीच में बाटी भी है premium cash में लेकर आए है premium वो लेकर आए है 30,000 की तो premium भी आगई cash में 30,000 premium का एक भी पैसा withdraw नहीं किया गया है ठीक है अब समझेगा आगे और क्या हुआ है पी और क्यूंने पी ने 19,200 और क्यूंने 16,800 विड्रॉ किया है तो पीज capital withdrawal पी ने विड्रॉ किया है पी ने विड्रॉ किया है 19,200 19,200 पी ने विड्रॉ किया है एंक्यू इस क्यापिटल विड्रॉल क्यों का कैपिटल विड्रॉल है 16,800 अब यह सब एजस्पेंट करके हमें क्लोजिंग क्यापिटल मिल जाएगी 20,000 लग्लस 60,000 30,000 माइन लोजिंग कैश मिल जाएगा 19200 माइनस 16800 तो लोजिंग कैश मेरे दोस्तों आता है क्लोजिंग कैश आता है 74,000 का 74,000 का कैश अकाउंट बनाने की जरुरत नहीं है आप ऐसे नॉर्मली भी कैलकुलेट कर सकते हैं 74,000 का कैश मैं बैलन शीट में लिख देता हूँ आइ होप यह आपको समझ में आया होगा कोई भी डाउट है कमेंट सक्षिन में आप पूछ सकते हैं डेटर्व 18,000 के हैं डेटर्व में जहां तक मुझे ध्याने कोई भी चेंज नहीं है तो डेटर्व 18,000 पे मैं लिख दूँगा नहीं बैलन शीट में भी कोई भी स呢 देखते हैं और क्या दे रखा है दोस्तों आगे देखा है स्टॉक 20,000 का है वो में अब भी कोई च्छ नहीं है इसे भी लिख देता हूं same amount पर 20,000 आगे देखते हैं और क्या दे रखा है स्टॉड के बाद रटाब Cheryl furniture furniture में भी कोई चेंज नहीं है वो भी से ममंग पर आज जाएगा तो furniture भी 12,000 पर furniture आज जाएगा दोस्तों furniture के बाद है machinery, machinery में change है हमने mark भी लगा रखा है उसके आगे machinery 4000 से कम हो रही है तो 40 की जगा 36 की हो जाएगी और machinery के बाद आता है building 90,000 की है वो building 90,000 की है और building को बढ़ाना है 10,000 से building को 1,000,000 का करना है तो building यहाँ पर आ जाएगी 1,000,000 की और कोई भी unrecorded asset नहीं है revaluation account के अंदर आप देख सकते हैं और कोई treatment भी नहीं बचा है तो liability site फड़ा फट से उतार देते हैं liability site के अंदर हम सबसे पहले देखते हैं तो creditors 20,000 कोई change नहीं है there is no change then general reserve distribute कर दिया है पुराने partners में पुराने ratio में capital account यह closing capital balances में लिख दूँगा capital की जो total आ रही है दोस्तों वो हमें पता है capital 2,400,000 की आएगी वो हमने निकाल रखी है बस एक formality है इसको P Q और R के बीच में बाटना 1,800 for P 72,000 for Q and 60,000 for R आज जाएगा राइट और अब 2,600,000 पर यह balance sheet टैली हो रही है liability side में और assets में calculate करके बताता हूं जी हाँ asset side की total भी बिलकुल 2,60,000 आ रही है और क्यों नहीं आएगी हमने question में कुछ गलती नहीं करी है तो दोस्तों यहाँ पर capital adjustment था जब नए partner की capital की basis पर पुराने partners की capital को exist किया जाता है I hope यह आपको समझ में आया हो समझ में आया है ज्यादा time लेते ना लेते हुए बिना बात question को ड्राइग या video को ड्राइग किये बिना मैंने आपको समझाया है आप से expectation है कि आप वीडियो को like करिए जाज ज्यादा चैनल को share तो फड़ा फट से वो subscribe वाला बटन बाओ सिर्फ एक सेकंड लगेगा मेरे चैनल को बहुत फायदा हो जाएगा इससे bell icon दबा दीजिए ताकि जब भी कोई नया video upload हो चैनल पे आपको सबसे बेले notification मिले मैं आगे इस चैनल पर और वीडियो अपलोड करने वाला हूँ जहा करिये मैं किस तरीके से improve कर सकता हूँ कोई भी doubt या question आप मुझसे पूछ सकते हैं अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं दोस्तों तब तक के लिए bye and I wish that you have a very very good day today bye for now